आ, बिहार हमेशा लोकसभा चुनाव में सौ प्रतिशत मोदी जी को देते हैं और इस बार भी मेरा विश्वास है सौ प्रतिशत ही हमें मिलेगा। ये जो इंडी गठबंधन है उनका जो एक्सपायरी डेट है चार जून तक ही है, तो चार जून का पहले जितना बैठक करना है उनको करने दीजिए। चार जून का बाद उनका बैठक में कौन आएगा? कोई आने वाला नहीं है, खत्म ही हो जाएगा। देखिए, समस्या यही है, बाबा साहेब ने जो आरक्षण का व्यवस्था संविधान में रखा जाति का आधार में, schedule tribe, schedule caste, OBC. Congress party और टीएमसी बंगाल में क्या किया, ओबीसी का आरक्षण में मुसलमानों को बैकडोर एंट्री करवा दिया। लालू यादव खोल के बोल रहे हैं कि मुसलमान का आरक्षण होना चाहिए, लेकिन हमारे ये मन है कि मुसलमान का जो भी आरक्षण मिल रहा है वो भी खत्म हो जाना चाहिए। कर्नाटक में मिल रहा है वो भी खत्म हो जाना चाहिए, बंगाल में मिल रहा है वो भी खत्म हो जाना चाहिए, आंध्र प्रदेश में मिल रहा है वो भी खत्म होना चाहिए। ये दोनों सोच सोच है, ये दोनों थॉट का फाइट है। लालू यादव बोल रहा है मुसलमान को आरक्षण दो, हम बोल रहा है कि हम जो भी मिल रहा है मुसलमान को वो भी बंद करूंगा। किस लिए? भारत में धर्म का आधार में आरक्षण नहीं हो सकता है, जाति का आधार में आरक्षण होगा। तो बाबा साहेब का खिलाफ जो भी जाएगा उसका साथ हम लोग जंग लड़ेगा। कहाँ है भाई, कौन सा कौन सा प्रोविजन है संविधान में? बाबा साहेब अंबेडकर का संविधान सभा में आप वक्तव्य सुनिए, संविधान सभा का सारे बात सुनिए। धर्म का आधार में भारत में संरक्षण होता ही नहीं। ये शेड्यूल ट्राइब के लिए है, शेड्यूल कास्ट के लिए है, ओबीसी के लिए है। और बीजेपी प्रतिबद्ध है कि ये तीनों संरक्षण रहेगा, आरक्षण रहेगा, इसको हम शक्ति देगा। लेकिन कोई भी कारण में ओबीसी आरक्षण में मुसलमान का बैकडोर एंट्री हो ही नहीं सकता है। और ये अगर होगा तो देश में ये देश धर्म, धर्म का आधार बच जाएगा, कुछ बसेगा ही नहीं। नाना पटोले का बयान से एक बात स्पष्ट हो गया कि कांग्रेस का मंशा है कि मौका मिलने से राम जन्मभूमि का जगह में वहां बाबरी मस्जिद दोबारा करना। मोदी जी जो बोल रहा था, नाना पटोले का बयान ये तुस-, ये पुष्टिकरण करता है कि कांग्रेस का कुछ ना कुछ स्कीम राम मंदिर को लेके है। अभी का जो राम मंदिर है, रामलाला है, उसका हजम नहीं हो रहा है, उनका कुछ गड़बड़ी करना है और कांग्रेस गड़बड़ी ना कर पाए इसलिए हमें मोदी जी को चार सौ सीट देना है। चार सौ सीट आने का साथ साथ हमें तो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर को भारत में लाना है।
हमें तो कृष्ण जन्मभूमि को मुक्त करना है। हमारा चार सौ सीट में बहुत बड़ा एजेंडा है। यूनिफॉर्म सिविल कोड लाना है, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर को भारत में लाना है। हमारा तो एजेंडा कम नहीं है ना, बहुत लंबा एजेंडा है। मोदी जी का साथ भारत को विश्वगुरु बनाना है। तो ये चार सौ सीट जब मिलेगा, कृष्ण जन्मभूमि हो जाएगा, ज्ञानवापी मस्जिद वाला खत्म हो जाएगा, काशी विश्वनाथ का और भव्य मंदिर बनेगा, यूनिफॉर्म सिविल कोड बनेगा। और मैं तो भगवान को प्रार्थना करता हूँ चार सौ सीट का साथ मोदी जी पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर को भारत में विलीन कर दे। अरे हमें तो औरंगजेब और बाबर से ही हमारा नाराजी है। हम तो फाइट ही कर रहे हैं औरंगजेब और बाबर से, उनका औलाद से हम फाइट कर रहे हैं। तो हमारा पूरा फाइट किसका खिलाफ है? औरंगजेब का औलाद का खिलाफ, बाबर का औलाद का खिलाफ, वही तो हम कर रहा हूँ। खड़गे जी का बयान का कोई बात बोल के फायदा नहीं है। वो जो राहुल गांधी बोलेगा वही बोलेगा। उनका बयान का आपको क्यों महत्व इतना दे रहा है? उनका, उनका वैल्यू क्या है? उनका वैल्यू क्या है? उनका तो कुछ वैल्यू है नहीं। हम, हम तो सल्लीस आगे भी मिला हूँ, इस बार भी सल्लीस मिलना है। लालू यादव और तेजस्वी को कुछ सीट मिलना है तो पाकिस्तान जाना है। हम तो बिहार में हमेशा मिलता हूँ, आगे भी मिला था, इस बार भी मिलेगा। बिहार का जनता का आशीर्वाद हमेशा मोदी जी का साथ है।